Brought to you by 5pesa.com, investing made easy and rewarding. Download the app now. इडी इन क्रिप्टो एक्सचेंजों को बीते दो सालों से नियमित रूप से तलब करता रहा है और ग्राहकों के लेन देन का विवरण मांगा जाता रहा है। इडी ने हमारी कमपनी के कई डेटा की मांग की है कि कमपनी के काम का तरीका क्या है और कमपनी ने कितना लेन देन किया है। कॉइन स्विच कुबैर ने कहा है कि हम से कई सरकारी एजन्सियां हमेशा सवाल करती रहती हैं। हम सभी सवालों के जवाब पूरी पार्ट दर्शिता से देते हैं। कॉइन स्विच कुबैर ने आगे कहा क्रिप्टो इंडस्ट्री फिलहाल अपने शुरुवाती चरण में हैं। जिसमें ग्रोथ की काफी संभाब नाए हैं। इसमें कई-कई स्टेक होल्डर शामिल है। इसलिए हम जाच एजंसियों की बातों पर पूरी तरह से अमल करते हैं। वजीर एक्स के प्रवक्ता ने कहा कि हम मामले पर ततकाल कारवाई से महलत के लिए करनाटक हाई कोट में याचका दायर की है। फिलहा लिया चुका अभी उच्छ न्याय न्याले के पास लंबित है। आपको बता दे के क्रिप्टो इंडस्ट्री मुश्किल दौर से गुजर रही है। क्रिप्टो केरिंसी की कीमतों में मसलन बिटकोईन, इथेरियम समेत सभी क्रिप्टो के भाव में लगतार गिरावट जारी है। वही सरकार ने भी क्रिप्टो एक्स्चेंज पर शिकंज़ा कसते हुए 10,000 से जादा लेंदेन पर 1 फीसदी TDS लेना शुरू कर दिया है। मेरा नाम है फात्मा जहरा, ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए। ललन टॉप के साथ शुक्रिया। दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट, यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद, अब बारी है एप की, ललन टॉप एप जो लाँच होते ही कुछ ही घंतों में बन गया था नमबर वन, प्ले स्ट की वीडियो सबसे पहले, पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले, खबरें और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन, बड़ी खबर हो या फिर हो, किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने, इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौ